असलाम अलेकुम दोस्तों, दोस्तों, Microsoft Excel की आज की सीरीज में, हम डेटा से रिलेटेड जो है, आप किस तरह से डेटा एड करते हैं, एडिडिंग करते हैं, डेलीट करते हैं, और उसमें जो फॉर्मेटिंग होती है, उसको किस तरह से क्लियर करते हैं, यहीं कि जब कर भी इंपोर्टन है कि कीबोड से किस तरह से काम किया जाता है, तो आज की वीडियो में, जो भी हमारी प्रोब्लम्स आते हैं, सेल में डेटा एडिरिंग करना है, डेलीट करना है, रिमूट करना है, और कुछ टॉकट्स भी है, तो अगर हम आज देखेंगे, किस तरह से इसके काम किया जाता है, चलिए, एक्सल की तरफ हम मूव होते हैं, यहाँ एक्सल में, जो है, यहाँ जो है, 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 जो है यहां पर आप जम कर सकते हैं. For example, मैं यहां पर कुछ नाम टाइप करनी की कोशिश करता हूँ. यह कुछ आर ताम टारी करना ही नहीं पर पर का भीड़ते हैं, जैसे आपने Escape की यूज़ किया यह सेल जो था आपका एसेडिस जो पहले जैसा था वैसे हो गया है अब यहाँ फिर से मैं टाइप करता हूँ जुबैर अब यह नाम को जो है आपको इसी सेल में एसेडिस रखना है तो आप जो है राइट एरो का यूज़ कर सकते हैं टाउन एरो का यूज़ कर सकते हैं टैग की का यूज़ कर सकते हैं और एंटर की का भी यूज़ कर सकते हैं जो भी की आप यूज़ करोगे यह नाम एज़ेटीस वहाँ पर हो जाएगा, मैं यहाँ पर एंटर की का यूज़ करकर आपको बताता हूँ, यह देखिए, एंटर की किया, यानिकि जो है आपका जो नाम है constant वहाँ पर रहे है, तो मैं क्या करता हूँ, अगर जुबहर के जलता हूँ, तो यह देखिए, ओवर्राइट हो जाता है, ओवर्राइट हैने क्या, कि वह जो नाम था वहाँ से चला जाएगा, और जो उसके उपर आप टाइप करोगे, वह वहाँ पर आ जाएगा, तो इसके लिए मैं फिर से escape की करता हूँ, escape की करने से जो है, आपका जो आप सहीर टाइप कीजे, यह देखिए, और आप एंटर कीजे, यहाँ पर आगे आपका यह देखिए, उसके आगे आपने टाइप कर लिया है, ठीक है, अगर आपको आगे टाइप नहीं कर रहा है, उसके नीचे टाइप कर रहा है, तो आप फिर से अगर मैं यहाँ पर फि Ctrl-Z कीजिए आपका जो है आटोमेटिकली जो है वो डिटा जो पहले था उस कंडिशन में आगा है अभी आपको यहांपर सिर्फ सहीद रिमूट करना है तो आप क्या कीजिए फिर सिर्फ फॉर्मुला बार पर जाईए यहांपर और बैक स्पेस की उज़ करना है यहां से में कुछ एडिडिन करना है तो कीबोर्ड से जो है न दोस्तों आपको क्या करनाओगा एफ टू कीजिए प्रेस करना होगा जैसे आप प्रेस करोगे आपका जो करसर है उसके अंदर ब्लिंकिंग करना शुरू हो जाए यानि कि आप उस तो एडिडिन कर सकते हैं यहां पर आपको home key press करोगे आप तो home key press करने से आपका cursor starting में चले जाएगा cell का जो start है वहाँ पर चले जाएगा लेकिन आपको F2 key press करके home key पर आप आते हैं आपको फिर से end में जाना है तो keyboard से आपको end बटन मिलेगा keyboard के उपर home के नीचे ही just end key पर click करोगे तो आपका जो cursor है फिर से end में आ जाएगा तो इस तरह से आप यहाँ पर type कर सकते हैं लेकिन आपको आगे की तरफ type नहीं करना है आपको जुबेर के नीचे type करोगे आप जो भी type करोगे आपको continue type नहीं करना है नीचे type करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा keyboard से alt plus enter की उसकरना होगा कौन सा के alt plus enter जैसे आप alt की प्रेस करके enter प्रेस करोगे साथ में तो आपका गरसर नीचे आ जाएगा आप उसको नीचे की तरफ इस तरह से type कर सकते हैं यह देखें तो यह तो हो गया editing से related कि आप किस तरह से उसको editing कर सकते हैं और cell में आपको left arrow right arrow जिस तरह से आपको move करना है आप उसको cursor को आपके cell में आप move हो सकते हैं अब चलिए formatting की बाद आती है कि आपको formatting किस तरह से apply करनी है तो formatting के लिए मैं यहाप कुछ data आपको type कर के बताता हू हूँ for example मैंने यहाफर name type कीया और यहाप for example कुछ age type करता हूँ यहाप for example उसका anything xーz कुछ भी type करता हूँ मैं यहाप उसका for example surname यहाप टाइप करता हूँ ठीक है यहापर मैं नाम देता हूं 2-3 यहाप तो आपको पता चले में यहां से इसको ड्राइग करके फिल करते हैं जो से कोई कलर लेता हूं यहां पर यहां से जाके फॉर्मिटंग बॉड़र देते हैं आप मिने प्लेइस्ट में जाके चेक करोगे तो आपको बॉड़र के उपर भी जो है ना दोस्तो विडियो मिलेगे यह हो गया अब मैं साद ही साद यहां पर फॉर्मिटिंग और एक चीज़ करने के लिए आपको डिलीट करना है आपको उसके पर राइट क्लिक करना है यहां का जो डिलीट करता हूं और यहां पर अब मैं यहां से लेकिए फरहान एज और सरने जहां का जो डिलीट करता हूं तो क्या होता है देखिए जैसे मैंने कीबोर्ट से डिलीट बटन प्रेस किया यह जो है आपका डेटा डिलीट हुआ है वहां पर फॉर्मेटिंग जो कलर था ना वह रिमूव नहीं हुआ है फिल से कंट्रोल जैट करता हूं यह देखिए अब मैं यहां से देखिए उपर की से डिलीट करता हूं जैसे मैंने अपर और तो तो क्या यहां पर आपको थो हैं वुर्मेटलカンタ करना है क्लिक करोगे अधार यहां पर यहां पर देगिए आपको ना यहां पर एक Eraser मिलेगा यहां पर Eraser मिलेगा जैसे आप Eraser पर क्लिक करोगे, आरो पर आपए clear all clear format, clear content, clear comments, clear hyperlinks, यह सारे उपशन्स मिलें तो हमारे यहां पर hyperlinks नहीं, comments नहीं, content नहीं, तो आपका जो भी फॉर्मेटिंग था ना वो सारा डिलीट हो गया यानि कि हमें पॉल्डरस दिया था गलर्स दिया था बोल्र दिया था सब कुछ यहां से रिमूड हो गया तो इस तरह से आप डिलीट करता हूं मैं फिर से हमाँ जाता है अंडू करके और यहां पर देंगे क्लिक जाता हूं लाइं फिर से में फिर करता हूं यां इसी चीज़ आपको ऑगर इसका यूंज करना है तो आप क्या करोगे सब से पहले आ यहां पर आइ movie अ आपको शिट की प्रेस करनाई करना है और डाउन की तरव मुझे मैं आपको बजा रहां किकाल की से मिदा हुआ यही हम यहां पर हमके और आपको करना है यह ऑपको कवर से रीटिन में किरना नुफ कर दिया है शिफ्ट की के बाद अभी आपको right arrow की उपर जाना है, यह देखिए हम right arrow की तरफ, यह keyboard से किस तरह डिलिट करते हैं, मैं आपको बताएं, अब shift की आप छोड़ दीजिए, अभी आपको keyboard से all key press करता हो, जैसे आप all key press करोगे, देखिए उपर की तरफ जो है आपको यहाँ पर जैसे मैं एजप्रेस करता हूँ, जैसे मैंने एजप्रेस किया, एजप्रेस करने के बाद, देखिए clear के लिए क्या shortcut बता रहा है? E बता रहा है, यहाँ पर अगर आप आप आके देखोगे, यह देखिए E बता रहा है, तो आप E press कर लीजिए, जीए E प्रेस किया, अब प्रेस करोगे और इसके बाद एच प्रेस करोगे एच प्रेस करने के बाद आपको एच प्रेस करना है और क्लियर जो भी आपको करना है वो डिपेंड करता है आपके ओपर क्लियर प्रेस करना चाहते है और एक्जामबन मैं क्लियर आल करना चाहता हूं तो मैं आप क्या प्रे आपने clear format किया है। लेकिन मुझे entire column delete करना है। For example, entire column delete करना है मुझे, तो मैं इसके लिए क्या करना हूँ, वो भी देख लिए, या मुझे एक column insert करना है, या एक root delete करना है, तो इसके लिए आप क्या करोगे वो भी आप देख लिए। For example, यहां पर इंसट करने का देख लिए हैं. जीसे की कॉलम के बीच में मुझे बीच में एक कॉलम एड़ करना है, एड़ करके मुझे वही पर कुछ फिल्ट टाइप करना हूं.. For Example, मैं यहां पर आता हूं कॉलम लीर कॉलम अगर साथ गार मैं करना है, और कीबॉड के उपर आगर आप देखोगे तो आपको एक Right Key का Button मिलेगा जस Ctrl Key के पास आपको Right Key का Button मिलेगा जहीसे आप Right Key press का 24 कीबॉड से बन्से रिग्प्रैस करते हो यहां पर आपको Option मिलेगे pak beb जीँग मिलेंके दी टुर इंसर्ट के इसे मैं बताता हूं, shift, control key press कि एफ press किया, shift press किया हमने, तो आपका जो है वो, यह देखे column से लगए, control के साथ space bar, फिसे बता रहा हूं, और right click आपका keyboard पे मिलेगा, keyboard पे जाईए, for example, मुझे delete करना है, तो मैं delete यहाँ पे d press करना है, देखे d, simply आपको d press करना है, तो इस तरह स क्लिक के जे, आपको इसे हम column, insert भी पे बता है, तो इसे हम इसे हम पे बता हूं, अब मुझे entire row पुरी delete करनी है, तो row delete करने के लिए आपको shift की press करके space bar का यूज़ करना है, देखे, मैं फरान नाम की row कोण से delete करना, depends करता है, मैं फरान नाम की row मुझे delete करनी है, तो मैं shift की प्रेस करता हूं और स्पेस बार यह देखे पूरी एंटायर रो जो है न वो पूरी चरह से सलेक्ट हो चुकिए उसके बार आपको क्या करना होगा राइट की का बटन जो है आपके कीबूर्ड के उपर बना हुआ है आप उसके उपर क्लिक के जे यहाँ पर आपको ऑप्शन म करता हूं यहाँ पर काइप क्विस कें तरह करना कीजिए यहाँ इक विडिओ में आपको बताया है कि हम किस तरह करते हैं और इसको फॉर्मिटिंग करते हैं और साथ ये साथ कॉलम किस तरह से इंसर्ट करते हैं और डिलीट करते हैं I hope मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा मेरे इस वीडियो को ज्यादर दा लाइक और शेयर केजिए Thanks for watching